Hello everyone, study today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम इंग्लिश के एक इम्पोर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो कि Application से रिलेटेड है। Application एग्जाम में पूछे जाते हैं, कोई भी एग्जाम हो Application एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के लिए। आपको एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेगा, एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं Application को। वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। तो चलिए, write an application to the headmaster for a seat in school hostel. अर्थात आपको एक Application लिखना है, एक आवेदन लिखना है headmaster को, प्रधानाध्यापक को, छात्रावास में सीट पाने के लिए। For a seat in the school hostel, अर्थात स्कूल hostel में, अर्थात छात्रावास में सीट पाने के लिए आपको प्रधानाध्यापक को एक आवेदन लिखना है। तो देखिए, सबसे पहले आपको हेडिंग में क्या लिखना है, ध्यान से देखिएगा हेडिंग को, ध्यान से देखिएगा हेडिंग को, ठीक है। यहाँ पर टू से स्टार्ट करना है, ठीक है, the headmaster लिखना है, क्योंकि आप headmaster को Application लिख रहे हैं इसलिए टू the headmaster एक स्ट्रेट लाइन में लिखा जाएगा ये वाला, ध्यान से देखिएगा, टू the headmaster, फिर स्कूल का एड्रेस लिखना है, फिर डेट डालना है, ठीक है, टू the headmaster, उसके नीचे जिला स्कूल डाल्टनगंज, अपने स्कूल का एड्रेस लिखना है, आप अपने स्कूल का एड्रेस लिख देंगे यहाँ पर। फिर डेट में डेट लिखना है, जिस तिथि को आप Application लिखेंगे उसी डेट को आपको यहाँ पर लिखना है। फिर थ्रू the class teacher, अर्थात कक्षा शिक्षक, ठीक है, through the class teacher. Subject क्या है, request for seat in school hostel. Subject है, सब्जेक्ट है स्कूल छात्रावास में सीट के अनुरोध के लिए, सीट के लिए अनुरोध, ठीक है। रिक्वेस्ट मतलब अनुरोध करना है आपको, फॉर सीट, सीट के लिए इन द स्कूल hostel, छात्रावास में, ठीक है। तो फिर देखिए, फिर ध्यान से देखिएगा लेटर के Application के बॉडी को, ठीक है, आपको यहाँ पर लिखना है सर, फिर कॉमा डालना है, फिर उसके नीचे लिखना है, एक स्ट्रेट लाइन में लिखना है, ठीक है। सर के नीचे ही लिखना है मोस्ट हम्बली एंड रेस्पेक्टफुली, अर्थात मैं अत्यंत विनम्रता और सम्मान के साथ, आई वेक टू सी, अर्थात मैं कहना चाहता हूँ या मैं, मुझे कहना है कि मोस्ट हम्बली एंड रेस्पेक्टफुली, अर्थात मैं अत्यंत विनम्रता और सम्मान के साथ, आई वेक टू सी, अर्थात मुझे कहना है कि I am a regular student of class dash. आप जिस क्लास में पढ़ते हैं यहाँ पर ला-, नाम लिखना है, ठीक है। जैसे I am a regular student of class nine, मैं कक्षा नौ, नाइन का नियमित छात्र हूँ, ठीक है। I am a regular student of class dash, ठीक है, मतलब मैं कक्षा डैश का नियमित छात्र हूँ। I come to school from a distant place on foot, अर्थात मैं स्कूल आता हूँ दूर से, ठीक है, पैदल आता हूँ, मैं दूर से स्कूल आता हूँ पैदल, ठीक है। I come to school from a distant place on foot, अर्थात मैं पैदल स्कूल आता हूँ दूर से, ठीक है। ऑन अकाउंट ऑफ पॉवर्टी अर्थात गरीबी के कारण, ऑन अकाउंट ऑफ पॉवर्टी गरीबी के कारण, I am not in a position to buy a bicycle, अर्थात मैं बाईसाइकिल अर्थात साइकिल खरीदने की स्थिति में नहीं हूँ गरीबी के कारण। ऑन अकाउंट ऑफ पॉवर्टी अर्थात गरीबी के कारण, I am not in a position to buy a bicycle अर्थात साइकिल खरीदने की स्थिति में नहीं हूँ, ठीक है। So I often reach late and my studies suffer, इसलिए मैं अक्सर लेट से, देर से पहुंचता हूं और मेरी पढ़ाई में दिक्कत भी होती है, ठीक है। So I often reach late अर्थात मैं अक्सर देर से स्कूल पहुंचता हूं, एंड माई स्टडीज सफर अर्थात पढ़ाई में भी दिक्कत होती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखिए, I therefore request you to kindly allot me a seat in the school hostel and save me from the trouble, अर्थात अतः आपसे निवेदन है कि कृपया मुझे विद्यालय के छात्रावास में स्थान प्रदान करने की कृपया करें और मुझे संकट से बचाएं। And save me from the trouble और मुझे संकट से बचाएं। For this act of your kindness, आपके इस दयालु कार्य के लिए, for this act of your kindness I shall ever remain grateful to you, मैं आपका सदा आभारी रहूंगा। For this act of your kindness अर्थात आपके इस दयालु कार्य के लिए, I shall ever remain grateful to you, मैं आपका सदा आभारी रहूंगा। फिर यहाँ क्लोजिंग में लिखना है योर मोस्ट ओबिडेंट प्यूपिल, अर्थात अर्थात आपका सबसे आज्ञाकारी शिष्य, योर मोस्ट ओबिडेंट प्यूपिल, यहाँ पर नेम देखो इसके नीचे लिखना है, ठीक है। योर मोस्ट ओबिडेंट पीपल के नीचे यहाँ पर स्ट्रेट लाइन में लिखना है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन में अपना नाम लिखना है, क्लास लिखना है और रोल नंबर लिख देना है, ठीक है। यहाँ पर यहाँ से स्टार्ट करना है, ठीक है। नेम लिखना है, क्लास लिखना है, रोल नंबर लिखना है, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट Application था और वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।